इस वीडियो में हम रिडक्शन फॉर्मूले डिस्कस करेंगे। सो फर्स्ट फॉर्मूला है integration over zero to pi by two sine raise to the power n x d x. उसको हम डिफाइन करेंगे। डिफाइन करने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे जो पावर गिवन है वो हमें चेक करना है। उस पावर को हम इस प्रकार से राइट करेंगे n, उस पावर में से एक नंबर माइनस करेंगे तो यहाँ पे एन माइनस वन हो जाएगा। उससे एक नंबर माइनस करेंगे एन माइनस टू, उससे एक नंबर माइनस करेंगे एन माइनस थ्री, उससे एक नंबर माइनस करेंगे n minus four, n minus five into so on. इस प्रकार से हमें जो गिवन पावर होगी उसको हम इस प्रकार से अरेंज करना है। और ये कब तक करना है हमें, लास्ट में हमें यहाँ पे वन बाय टू मिल जाएगा। अगर ये वन बाय टू हमें कब मिलता है, जब हमारा एन इवन नंबर होगा तब। वन बाय टू जब हमें मिल जाएगा तो उस टाइम हमें स्टॉप करना है और उसको मल्टीप्लाई करना है पाई बाय टू से। तो ये हमारा रिडक्शन फॉर्मूला है when n is even, if n is even. अगर हमारा जो एन का पावर है यहाँ पे sine raise to the power n, अगर वो इवन होता है तो हम इस प्रकार से उसका सॉल्यूशन राइट करेंगे। या तो फिर अगर पावर अगर हमारा ऑड नंबर होता है तो हम सेम इसी प्रकार से राइट करेंगे। एन के पावर को डिनोमिनेटर में, उससे एक माइनस करेंगे न्यूमरेटर में, again n minus two, n minus three into n minus four into n minus five into so on. अगर हमारा एन ऑड नंबर होगा तो लास्ट के टर्म्स हमें यहाँ पे मिल जाएगी टू बाई थ्री। तो टू बाई थ्री राइट करने के बाद उसको हमें वन से मल्टीप्लाई करना है। ये हमारा फॉर्मूला होगा इफ एन इज ऑड. अगर हमारा एन ऑड होगा तो हम इस प्रकार से रिडक्शन फॉर्मूले का यहाँ पे यूज करेंगे। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट होगा हमारा एन की वैल्यू, जो हमारी एन की वैल्यू इवन नंबर या तो फिर ऑड नंबर होगी। और लास्ट में हमें अगर वन बाई टू या तो फिर टू बाई थ्री जब मिल जाएगा उस टाइम पे हमें स्टॉप करना है। अगर वन बाई टू मिलता है तो पाई बाई टू से मल्टीप्लाई करेंगे और टू बाई थ्री मिलता है तो वन से मल्टीप्लाई करेंगे। उसके हम कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ पे सॉल्व करेंगे रिडक्शन फॉर्मूले का यूज करके। सबसे पहले हम यहाँ पे एग्जाम्पल्स राइट करते हैं integration over zero to pi by two. यहाँ पे इंटीग्रेशन का limit zero to pi by two होना चाहिए। हम राइट करेंगे सबसे पहले first example sine raise to four x d x. Okay, यहाँ पे हम एन की वैल्यू चेक करेंगे। एन की वैल्यू कितनी यहाँ पे फोर है, that means n is the even number. तो हम इस फॉर्मूला को किस प्रकार से अप्लाई करेंगे, जो एन की वैल्यू है यहाँ पे राइट करेंगे, उससे एक माइनस करेंगे थ्री हो जाएगा, इंटू उससे एक माइनस करेंगे टू, उससे एक माइनस करेंगे वन बाई टू। यहाँ पे हमें वन बाई टू मिल चुका है लास्ट टर्म, तो वन बाई टू को हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, पाई बाई टू से मल्टीप्लाई करेंगे। अगर इसको सॉल्व करेंगे तो three into one into pi which is three pi upon denominator में यहाँ पे four into two eight, eight into two sixteen, इसका आंसर मिल जाएगा three pi upon sixteen. Same second एक अनदर एग्जांपल राइट करते हैं यहाँ पे। अगर integration over zero to pi by two, अगर हमें यहाँ पे sine raise to five given है, sine raise to five x dx। अगर इसको सॉल्व करना है तो अगेन सेम रूल, जो n की वैल्यू यहाँ पे डिनोमिनेटर में न्यूमरेटर में उससे एक, एक माइनस करेंगे फोर, उससे एक माइनस करेंगे थ्री टू, तो यहाँ पे लास्ट टर्म कौन सी बची यहाँ पे टू बाई थ्री। अगर two by three that means n हमारा ऑड होगा तो फाइव यहाँ पे ऑड है, तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे हम वन से, तो इसको सॉल्व करेंगे four into two into one which is eight upon five into three which is fifteen. तो इस प्रकार से हमें REDUCTION FORMULA यूज करना है integration और zero to pi by two sine raise to n x d x के लिए। Okay, thank you.